नमस्कार, मैं पंकज आपका स्वागत करता हूं। आइए इस वीडियो में जानते हैं अगर यदि आप बैंक Nifty या फिर Nifty का यदि ऑप्शंस में आप ट्रेडिंग करते हैं तो उसमें आपको zerodha कितना ब्रोकरेज चार्ज करती है आपको दिखाते हैं। कितना जो, जो है zerodha आपसे कितना ब्रोकरेज ले रही है उसको आपको दिखाते हैं, पूरा डिटेल्स आपको दिखाते हैं। तो हम ट्रेड किए हुए थे एक पिछला डे में, तभी हम आपको दिखाते हैं, उसका डिटेल्स आपको दिखाते हैं। जाके पी एन एल में आपको दिखाते हैं कि zerodha जो है, यदि आप एक ट्रेड लेते हैं सौ रुपये से, यदि कम वैल्यू का कोई ऑप्शंस है, यदि उसको आप बाय करते हैं तो कितना आपसे जो है ब्रोकरेज लेती है zerodha, उसको आपको हम दिखा रहे हैं। तो हम जो है एक ट्रेड लिए थे तो आपको दिखाते हैं। यहाँ पर जो ट्रेड हम किए थे, ट्रेड हम किए थे तेरह तारीख को किए थे, तो तेरह से सोलह का हम स्टेटमेंट दिखाते हैं। यहाँ पर यहाँ पर ऑप्शंस में ले जाते हैं, फीचर ऑप्शंस का मैं आपको ले जाते हैं, तो यहाँ से जो है आपको दिख जाएगा। यहाँ पर देखिए, इसको हम यहाँ पर आपको दिखाते हैं। तो देखिए एक ट्रेड हम यहाँ पर लिए हुए थे, देख सकते हैं जो बाय जो किए थे, देख सकते हैं बाय जो है तीस रुपया पचासी पैसा पर यहाँ पर बाय हुआ है, और जो सेल जो किए थे तिरपन रुपया चालीस पैसा पर जो है ये ऑप्शंस जो है सेल किए थे। तो यहाँ देखिए ये जो है बाय वैल्यू हो गया है सात सौ इकहत्तर रुपया पच्चीस पैसा और सेल वैल्यू जो है तेरह सौ पैंतीस रुपया है। तो यहाँ पर देखिए ये वैल्यू है। उसके बाद जो इसमें देखिए चार्ज जो लगा है उनचास रुपया पचास पैसा इसमें देखिए चार्ज टोटल लगा है ब्रोकरेज मिला के। तो इसका डिटेल्स इस प्रकार से देखिए, ब्रोकरेज जो है यहाँ पर zerodha चालीस रुपया ब्रोकरेज लेती है। उसके बाद देखिए एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्ज, एक्सचेंज का जो ट्रांजैक्शन होता है वो चार्ज देखिए आपको वन पॉइंट वन टू यानी कि एक रुपया बारह पैसा यहाँ पर देखिए लगा हुआ है। उसके बाद जो है क्लियरिंग चार्ज यहाँ पर नहीं लगा है। उसके बाद जो है जीएसटी भी नहीं लगा है, सीजीएसटी भी नहीं लगा है, एसडीएसटी भी यहाँ पर नहीं लगा है। उसके बाद देखिए एक जो है इंटीग्रेटेड जीएसटी, तो यहाँ पर देखिए जीएसटी सात रुपया चालीस पैसा यहाँ पर जीएसटी लग गया है। उसके बाद यहाँ पर देखिए सिक्योरिटी ट्रांजैक्शंस में एक रुपया यहाँ पर लगा हुआ है। तो यही है सर, स्टाम्प ड्यूटी इसमें आपका नहीं लगता है, देख सकते हैं वो जीरो है क्योंकि इंट्राडे किए हुए तो इसमें स्टाम्प ड्यूटी नहीं लगा है। तो ये देखिए एक जो है अगर यदि आप एक लॉट अगर यदि बाय करते हैं, ये बैंक Nifty का था तो ये पच्चीस का एक लॉट था, देख सकते हैं क्वांटिटी पच्चीस था। तो इसमें जो है इसका जो चार्ज लगा है देख सकते हैं उनचास रुपया पचास पैसा लगा है। तो अगर यदि आप बड़ा वैल्यू का लेते हैं, अगर यदि मान लीजिए अंडर टू हंड्रेड का यदि लेते हैं आप, या फिर तीन सौ का यदि लेते हैं, तो उसमें जो है आपका फिर आपका यहाँ पर जो जीएसटी है ये आपका बढ़ जाएगा। उसके बाद जो है सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है ये भी आपका बढ़ जाएगा। एक्सचेंज ट्रांजैक्शन चार्ज जो है ये भी बढ़ जाएगा। दो दो लॉट अगर यदि करते हैं तो उसमें जो है बाकी चार्ज आपका लगेगा, लेकिन ये जो ब्रोकरेज है आपका एक ही लगेगा। जैसे फोर्टी रुपया है तो अगर यदि उसमें आप तीन लॉट भी लेते हैं तो आपको उसमें चालीस रुपया ही आपको जो है ब्रोकरेज देना पड़ेगा। तो यही है, इसी प्रकार से अगर यदि आप ट्रेडिंग करते हैं तो अपना प्लानिंग करके ट्रेडिंग कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और इसी प्रकार वीडियो देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। धन्यवाद।